हे स्टूडेंट्स, इस tutorial में हम ये बहुत ही बेसिक सा एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। हमें ये एंगल गिवन है इन डिग्री एंड मिनट्स, इसको हमने रेडियन में कन्वर्ट करना है, दैट्स इट। देखो, पहली बात हमें ये पता है कि पाई Radians जो है वो 180 डिग्री के बराबर होता है। तो एक बात आप याद रख लेना, अगर जस्ट इन केस कन्वर्जन ना समझ में आए कि कैसे करनी है, तो pi radians is equal to 180 degree, ये तो हमेशा स्टूडेंट्स को याद रह जाता है। अगर रेडियन टू डिग्री जाना हो ना, तो पाई को उधर ले जाके डिवाइड कर दो, तो एक रेडियन जो है वो हो जाएगा 180 बाय पाई इतने डिग्री। और अगर डिग्री टू रेडियन कन्वर्ट करना हो तो 1 डिग्री 180 को इधर जाके डिवाइड कर दो तो वो हो जाएगा पाई बाय 180 इतने Radians. ठीक है, तो ये फॉर्मूला याद रखने में दिक्कत होती है कई बार, इसको याद रखने में दिक्कत होती है, लेकिन इसको याद रखने में दिक्कत नहीं होती कि pi radians is equal to 180 degree. तो आप इसको याद रख लो, इससे आप किधर को भी मूव कर सकते हो। अब सबसे पहले मुझे क्या करना है, इस पूरे एंगल को डिग्रीज में कन्वर्ट करना है। ये मिनट्स में है। अब हमें पता है कि एक डिग्री जो है उसमें 60 मिनट्स होते हैं, तो यहां यूं कह लो कि 60 मिनट्स में एक डिग्री, तो एक मिनट में कितना हो गया, 60 उधर जाके डिवाइड हो जाएगा, तो यानी कि 1/60 डिग्री। तो एक मिनट जो है वो इतने डिग्रीज के बराबर होता है। तो अब इस एंगल को मैं ऐसे लिख सकता हूं 40 डिग्री प्लस 20 मिनट्स। ठीक है, तो डिग्री तो ऐसे ही छोड़ दो आप। अब इसको मुझे, इसको भी मुझे डिग्री में कन्वर्ट करना है, तो ये हो जाएगा 20 मल्टीप्लाइड बाय 1/60, तो ये इतने डिग्री हो जाएगा। ठीक है, एक मिनट इसके बराबर था तो 20 मिनट दिस इंटू 1/60 हो जाएगा। ठीक है, तो ये हो जाएगा 40 डिग्री प्लस 1/3 डिग्री। तो इसको फर्दर जब मैं सॉल्व करूंगा तो ये आ जाएगा 121/3 डिग्री। तो ये हो गया हमारा एंगल इन डिग्रीज। अब इसको मुझे रेडियन में कन्वर्ट करना है, तो मैंने आपको बताया एक डिग्री पाई बाय 180 के बराबर है, तो इतने डिग्री कितना हो जाएगा, 121/3 को मैं पाई बाय 180 से मल्टीप्लाई कर देता हूं, तो इसको आप ऐसे ही छोड़ सकते हो, 121 पाई डिवाइडेड बाय 540 इतने Radians. ओके, तो ये रहा आपका आंसर। अगर आपको पाई की वैल्यू बोला जाए कि 22/7 या 3.14 यूज़ करो, तभी डालने की ज़रूरत होती है। नॉर्मली हम जो Radians वाले एंगल होते हैं उनको पाई की फॉर्म में ही छोड़ देते हैं। ठीक है, so this is how you solve this question. Okay, अब हम एक और क्वेश्चन सॉल्व करते हैं जिसमें हम रेडियन से डिग्रीज की तरफ जाएंगे, लेकिन वो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड होगा। So let's solve it.
अब इस क्वेश्चन में हमें एंगल गिवन है Radians में सिक्स रेडियन और इसको हमने degree measure में कन्वर्ट करना है। तो एक्चुअली जब डिग्री में कन्वर्ट करते हैं ना तो उसको डिग्री, मिनट, सेकंड्स, तो ये सब भी हमें देखना पड़ता है कि अगर तो राउंड फिगर आ गई तब तो ठीक है, तब तो उसको छोड़ दो, लेकिन नहीं आई तो डिग्री से हम मिनट्स तक जाते हैं। अगर मिनट्स भी राउंड फिगर में नहीं आए तो फिर हम उसको सेकंड्स तक भी लेके जाते हैं। कैसे, अब मैं ये बताता हूँ। देखो सिक्स Radians, इसको जब मैं डिग्री में कन्वर्ट करूंगा तो मुझे सिंपल सा काम करना है कि इसको मैं 180 डिवाइडेड बाय पाई इससे मल्टीप्लाई कर दूंगा। ऐसा मैंने क्यों किया, हमें ये पता है कि pi radians is equal to 180 degree, तो वन रेडियन कितना आ जाएगा 180 डिवाइडेड बाय पाई, तो सिक्स रेडियन कितना आ जाएगा, दोनों तरफ सिक्स से मल्टीप्लाई कर दो तो ये हो जाएगा six radian is equal to six into one eighty by pi. ठीक है, तो शॉर्ट फॉर्म आपको इवेंचुअली याद हो जाएगी कि Radians को जब डिग्री में कन्वर्ट करते हैं तो सीधा 180 बाय पाई से मल्टीप्लाई कर देते हैं। ठीक है, तो ये कितना आ जाएगा six into one eighty by pi की वैल्यू अप्रॉक्सीमेटली 22 बाय सेवन। ठीक है, तो 22 नीचे 7 ऊपर चला गया, तो इसको सॉल्व करते हैं, ये हो जाएगा 3, ये कटेगा 11, so this is equal to 3780 by 11, इतने Degrees. अब जब मैं इसको सॉल्व करूंगा, अब इसको ना सॉल्व करने का एक तरीका होता है, मैं आपको बताता हूं सिंपल तरीका क्या है। 3780 इसको ना अब इस तरीके से डिवाइड करो 11 से, इस तरह से जो ट्रेडिशनल डिवीजन होती है उसको करके देखो। क्यों मैं बताता हूं, देखो ये गया 3 पे 33, तो यहाँ 4 बचा 8 48, फिर 4 पे जाएगा 44, नीचे बचेगा 4 0, फिर से जाएगा ये 3 पे तो यहाँ आ जाएगा 33 और नीचे बचेगा 7। ठीक है, तो अब 3780 बाई 11 इसको मैं लिख सकता हूं 343 प्लस 7 बाय 11, राइट, 343 प्लस 7 बाय 11। तो फ्रैक्शंस की फॉर्म में मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं, तो ये इतने डिग्री प्लस इतने डिग्री हो गया, ये तो राउंड फिगर आ गई। ठीक है, लेकिन ये नहीं आई, तो अब मैं क्या करूंगा कि 343 डिग्री को तो मैं ऐसे ही लिख लेता हूं, अब इसको मैं मिनट्स में कन्वर्ट करूंगा और मुझे ये पता है, चलो मैं इसको यहां से अभी इरेज करता हूं। ठीक है, तो one degree is equal to sixty minutes होते हैं, तो यानी कि सेवन बाय इलेवन को अगर मैं 60 से मल्टीप्लाई कर दूं तो ये इतने मिनट्स हो जाएगा। ठीक है, अब इसको सॉल्व करते हैं तो ये हो जाएगा 343 डिग्री प्लस ये हो जाएगा मेरा 420 बाय इलेवन मिनट। तो भाई काम करो, फिर से वही बात, 420 को 11 से डिवाइड करो तो ये थ्री पे गया थर्टी थ्री, यहाँ बचा नाइन ज़ीरो, फिर एट पे गया एटी एट और यहाँ बच गया टू। तो अब इसको मैं कैसे लिख सकता हूँ, थ्री फोर्टी थ्री डिग्री प्लस, अब इसको मैं लिख सकता हूँ thirty eight plus two by eleven, two by eleven इतने मिनट्स। तो इसको मैंने फिर से फ्रैक्शन की फॉर्म में इस तरह से लिख लिया, ठीक है। अब अब इसको मैं यहां पे लिखता हूं, ये हो जाएगा 343 डिग्री प्लस, ये तो सीधा सीधा एक पूरा नंबर है मेरे पास, तो 38 मिनट प्लस 2 बाय इलेवन मिनट्स, तो इसको मैं अलग से लिख सकता हूं 2 बाय इलेवन मिनट्स। अब फिर से वही बात, ये तो मुझे राउंड फिगर मिल गई, ये राउंड फिगर मिल गई, ये नहीं मिल रही, तो अब इसको मैं क्या करूंगा, अब इस मिनट को मैं सेकंड्स में कन्वर्ट करता हूं और मुझे ये पता है कि एक मिनट में 60 सेकंड्स होते हैं, ठीक है। तो फिर से वही बात कि ये हो जाएगा 343 degree plus 38 minute plus two by eleven को मैं 60 से मल्टीप्लाई कर देता हूं, तो ये इतने सेकंड्स हो जाएगा। अब टू बाई सिक्सटी जो है उसकी वैल्यू क्या है, उसकी वैल्यू है 120 डिवाइडेड बाय 11, तो ये अप्रॉक्सीमेटली इक्वल टू 11 मिनट्स आ जाएगा। तो अप्रॉक्सीमेट वैल्यू ले लेता हूं क्योंकि 10.9 समथिंग आएगी, तो ये मैं इसको लिख सकता हूं 343 डिग्री प्लस 38 मिनट्स प्लस ये अप्रॉक्सीमेटली 11 सेकेंड्स बनता है। और इसको लिखने का अब दूसरा तरीका क्या है कि हम ये प्लस बीच में से हटा देते हैं, तो ये हो जाएगा 343 degree 38 minutes 11 seconds is the answer. Okay, तो इस तरीके से हम ये क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। तो बस अगर तो आपको ये यहाँ पे राउंड फिगर मिलती जा रही है तब तो बहुत अच्छी बात है, नहीं मिलती तो आप उसको फर्दर डिग्री से मिनट्स में और फिर मिनट से सेकंड्स तक लेके जाओ, और उसके बाद फिर आप उसको जो भी क्लोजेस्ट आपके पास राउंड फिगर मिलती है वहां पे जाके आप उसको छोड़ सकते हो। Okay, so if you like this tutorial then it's time to share it with your friends and your classmates. So that's it from this tutorial. Keep watching Mathemafia.